हेलो दोस्तों, Pardesi flight YouTube channel पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स की कुछ जरूरी अपडेट पर बात करेंगे, कुछ जरूरी खबरों पर बात करेंगे। covishield वैक्सीन को लेकर अपडेट है कि covishield वैक्सीन लगवाने वाले अभी कौन कौन से देश की यात्रा कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी लोग covaxin लगवा चुके हैं इंडिया में, उनके लिए क्या कुछ अपडेट है। साथ में india saudiflight को लेकर बात करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान भी सऊदी फ्लाइट को लेकर बहुत ज्यादा परेशान है। पाकिस्तान ने भी मीटिंगें की है सऊदी अरब के साथ में, उसको लेकर बात करूंगा। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Dubai, तो अभी आप Pardesi flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि जो भी लोग इंडिया में covishield वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं, यानी कंप्लीट डोज लगवा चुके हैं, वो कौन कौन सी देश की यात्रा कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले एक चीज और बता दूं कि कोविशील्ड जो वैक्सीन है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी लंदन की बनाई हुई है। कई सारे देशों में covishield वैक्सीन एस्ट्राजेनेका के नाम से जानी जाती है, जबकि भारत में ये कोविशील्ड के नाम से जानी जाती है। तो आपको किसी भी तरह से कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, एस्ट्राजेनेका ही कोविशील्ड है और कोविशील्ड ही एस्ट्राजेनेका है। तो अब बात करते हैं कि कौन कौन से देश में आप covishield वैक्सीन लगवाने के बाद यात्रा कर सकते हैं इंडिया से। तो सबसे पहले आप यू ए ई के लिए यात्रा कर सकते हैं, बहरीन के लिए यात्रा कर सकते हैं, कुवैत के लिए यात्रा कर सकते हैं, मालदीव के लिए यात्रा कर सकते हैं। मालदीव ने नॉन वैक्सीनेटेड वालों को भी अलाउड किया हुआ है, ठीक। श्रीलंका के लिए यात्रा कर सकते हैं, श्रीलंका ने covaxin वालों को भी अलाउ किया हुआ है, यानी अगर आपने इंडिया में कोविशील्ड के बजाय covaxin लगवा लिया है तो भी आप श्रीलंका के लिए यात्रा कर सकते हैं। ओमान के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। मॉरिशस आप एक अक्टूबर से ट्रेवल कर पाएंगे इंडिया से। स्विट्जरलैंड के लिए ट्रेवल कर सकते हैं, फ्रांस के लिए ट्रेवल कर सकते हैं, Germany, Spain, Austria, Croatia, Iceland, Russia. Russia में अगर आप नॉन वैक्सीनेटेड हैं इंडिया में तब भी आप ट्रेवल कर सकते हैं रसिया के लिए। तुर्की के लिए ट्रेवल कर सकते हैं, कनाडा के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। कनाडा अभी इनडायरेक्ट रूट से ही ट्रेवल कर सकते हैं, यानी ट्रांजिट होकर ट्रेवल कर सकते हैं, दुबई ट्रांजिट होकर या और कहीं ट्रांजिट होकर आप ट्रेवल कर सकते हैं कनाडा के लिए। पेरू के लिए ट्रेवल कर सकते हैं, मैक्सिको के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। मैक्सिको ने नॉन वैक्सीनेटेड वालों को भी अलाउड किया हुआ है। यूनाइटेड किंगडम के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। यूनाइटेड किंगडम ने चार अक्टूबर से आने वाले लोगों के लिए, जो भी लोग चार अक्टूबर से ट्रेवल करेंगे, यूनाइटेड किंगडम में एंट्री करेंगे, अगर वो फुली वैक्सीनेटेड हैं तो उन्हें अब क्वारंटीन भी नहीं किया जाएगा, जो दस दिन का क्वारंटीन होता है। साथ में ही उन्हें अब पी सी आर टेस्ट की रिपोर्ट भी नहीं ले जानी होगी। इसके अलावा आप इजिप्ट की यात्रा कर सकते हैं, यूक्रेन की यात्रा कर सकते हैं, सर्बिया की यात्रा कर सकते हैं, लेकिन सर्बिया में सात दिन का क्वारंटीन है। सेशल्स की यात्रा कर सकते हैं, कंबोडिया की यात्रा कर सकते हैं, कतर की यात्रा कर सकते हैं, कतर में दस दिन का क्वारंटीन है। इथोपिया की यात्रा कर सकते हैं, तंजानिया की यात्रा कर सकते हैं, अर्मीनिया की यात्रा कर सकते हैं, उज्बेकिस्तान की यात्रा कर सकते हैं, अल्बानिया की यात्रा कर सकते हैं, लेकिन अल्बानिया में नॉन वैक्सीनेटेड भी अलाउड हैं। भूटान की यात्रा कर सकते हैं, भूटान में चौदह दिन का क्वारंटीन है। नेपाल की तो आप यात्रा कर ही सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये है जहां आप अगर आपने वैक्सीनेटेड हैं, आप आपने वैक्सीन की दोनों डोज लगवा ली है, या इसके अलावा कुछ देश हैं जो बिना वैक्सीन के भी अलाउड कर रहे हैं, तो आप आराम से इंडिया से इन सारे देशों में ट्रेवल कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कोवैक्सीन को लेकर। जो भी लोग इंडिया में कोवैक्सीन लगवा चुके हैं और विदेश जाने का इंतजार कर रहे हैं कि कोवैक्सीन को लेकर अप्रूवल कब मिलेगा, उनके लिए अभी थोड़ा इंतजार लंबा हो गया है, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की तरफ से जानकारी दी गई है कि पांच अक्टूबर से पहले कोवैक्सीन को अप्रूवल नहीं मिल पाएगा। ऐसी उम्मीद की जा रही थी कि कोवैक्सीन को इस महीने यानी सितंबर के आखिर तक अप्रूवल मिल जाएगा, लेकिन अब उसे पांच अक्टूबर से पहले अप्रूवल मिलना संभव नहीं है। जुलाई में ही भारत बायोटेक ने कोवैक्सीन के अप्रूवल के लिए डब्ल्यू एच ओ में अर्जी दी थी, लेकिन अभी तक अप्रूव नहीं हो पाया है। तो उम्मीद करिए कि अक्टूबर के पहले सप्ताह या उसके कुछ दिन बाद डब्ल्यू एच ओ की तरफ से कोवैक्सीन को भी अप्रूवल मिल जाएगा। जब कोवैक्सीन को अप्रूवल मिल जाएगा तो जो भी लोग कोवैक्सीन इंडिया में लगवा चुके हैं वो लोग भी आराम के साथ विदेश में ट्रेवल कर पाएंगे। अगली अपडेट इंडिया सऊदी फ्लाइट को लेकर है दोस्तों। तो अभी भी इंडिया से सऊदी अरब वही लोग डायरेक्ट ट्रेवल कर सकते हैं जो लोग वैक्सीन की दोनों डोज सऊदी अरब से लगवाकर इंडिया में छुट्टी पर आए हुए हैं। बाकी लोग अभी वाया दुबई होकर, वाया बहरीन होकर, वाया ओमान होकर, वाया मालदीव होकर सऊदी अरब के लिए ट्रेवल कर रहे हैं। लेकिन जो भी लोग इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर सऊदी अरब जाने का इंतजार कर रहे हैं, उनका इंतजार भी बहुत जल्द खत्म होने वाला है, क्योंकि सऊदी अरब के विदेश मंत्री फैसल बिन फरहान इस समय भारत के दौरे पर आए हुए हैं, जहां उनकी मुलाकात कल भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर के साथ में हुई है और आज उनकी मुलाकात भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से होने वाली है। उसके बाद वो न्यूयॉर्क के लिए रवाना हो जाएंगे। तो कल जो मीटिंग हुई है भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और सऊदी अरब के विदेश मंत्री फैसल बिन फरहान के दरमियान, उसके बाद भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर की तरफ से ट्वीट करके जानकारी दी गई कि भारत ने सऊदी अरब के लिए सीधी उड़ानें जल्द से जल्द फिर से शुरू करने का आग्रह किया है, गुजारिश किया है। यात्रा सहित सभी कोविड संबंधी समस्याओं पर मिलकर काम करने पर दोनों देश सहमत हुए हैं। मतलब कि इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान फ्लाइट की तारीख को लेकर कभी भी ऐलान हो सकता है उन लोगों के लिए जो लोग वैक्सीन की दोनों डोज इंडिया में लगवा चुके हैं। तो थोड़ा इंतजार करिए दोस्तों, फ्लाइटें जल्द शुरू होने के पूरे आसार हैं। बहरहाल अब पाकिस्तान और सऊदी फ्लाइट को लेकर बात करते हैं। पाकिस्तान भी सऊदी अरब फ्लाइट को लेकर बहुत ज्यादा परेशान है। इसी सिलसिले में कल पाकिस्तान के एम्बेसडर ने सऊदी अरब के जी ए सी ए के प्रेसिडेंट के साथ में एक मीटिंग की है, मुलाकात की है और उन्होंने भी पाकिस्तान के लिए जल्द से जल्द फ्लाइटें शुरू करने का आग्रह किया है। तो इंडिया और पाकिस्तान दोनों सऊदी अरब के साथ फ्लाइट जल्द से जल्द शुरू करना चाहते हैं, लेकिन आप देखना होगा दोस्तों कि वो तारीख कब आती है। उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द फ्लाइटें शुरू हो जाएंगी इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान भी और इसके अलावा पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान भी। दोस्तों इस पर आगे कोई अपडेट होगी तो वो आप तक शेयर की जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।